हेलो एवरीवन, आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है आपके इस YouTube channel realenglishstudy में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग class-12 के फर्स्ट पोएम जो कि character of a happy life है उसका Central Idea hindi Explanation के साथ देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं कि character of a happy life is an inspiring poem. Character of a happy life नाम की जो पोएम है वो बहुत ही इंस्पायरिंग, इंस्पायरिंग मीन्स होता है प्रेरणादायक, प्रेरणादायक पोएम मीन्स कविता है। कंपोज्ड बाय, जो कि कंपोज की गई है Sir Henry Wotton के द्वारा। Sir Henry Wotton के द्वारा ये कंपोज की गई जो पोएम है आपका कैरेक्टर ऑफ happy life, ये बहुत ही प्रेरणादायक पोएम है। अगर आप इन this poem, इस पोएम में the poet describes, the poet means कवि, डिस्क्राइब्स मीन्स वर्णन करते हैं सम गुड क्वालिटीज, कुछ अच्छे अच्छे गुणों को of a really happy man. Really means वास्तविक, हैप्पी माने खुशहाल, मैन मीन्स व्यक्ति के बारे में। इस पोएम में कवि जो हैं वो ये वर्णन करते हैं ऐसी क्वालिटीज़ के बारे में जो मनुष्य के लाइफ को हैप्पी बना सकती हैं, या फिर एक वास्तविक हैप्पी खुशहाल व्यक्ति के जीवन के क्या-क्या कैरेक्टर्स होते हैं उन सबको बताते हैं इस पोएम में। आइए आगे देखते हैं कि a really happy man is an honest and truthful. A really happy man एक वास्तविक खुशहाल व्यक्ति, इज माने होता है, ऑनेस्ट माने ईमानदार एंड ट्रूथफुल माने सच्चा, सच्चा एवं ईमानदार होता है। और honesty, simplicity, faith and carefreeness. Honesty माने ईमानदारी, सिंप्लिसिटी माने साधारणता, सात्विकता, फैथ मीन्स होता है विश्वास, and care freeness, care freeness माने फालतू की चीज़ों में न पड़ना, अफवाहों से दूर रहना, is the most important quality. Is माने होती है, the most important quality means एक बहुत सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण गुण और of a real happy man, एक वास्तविक खुशहाल व्यक्ति का। एक वास्तविक खुशहाल जो व्यक्ति होता है, जो वास्तव में खुशी होता है, उसके अंदर ये क्वालिटीज होती हैं कि ऑनेस्टी ईमानदारी, सिंप्लिसिटी माने उदारता, फैथ माने विश्वास एंड केयर फ्रीनेस माने अफवाहों से दूर रहने की, ये सब क्वालिटीज होती हैं वास्तविक खुशहाल व्यक्ति के पास। आगे एक, he is not afraid of death. He is not afraid of, वह नहीं डरता है किसी से, तुम डेथ से, अर्थात तो रियल हैप्पी मैन जो होता है वो मृत्यु से डरता ही नहीं है, because truth के लिए वो हमेशा मरने को तैयार रहता है। He is free from rumours, वह अफवाहों से दूर रहता है। He always considers the voice of his inner soul. He always consider, वो हमेशा सुनता है, the voice means आवाज़ को, of his inner soul means अपने अंतरात्मा की, अर्थात वो रियली हैप्पी मैन जो होता है अपने अंतरात्मा की ही आवाज़ को सुनता है।
He is not jealous of anyone's progress. He not jealous, वह ईर्ष्या नहीं करता है, एनी वंस प्रोग्रेस माने किसी के विकास पर। इट मीन्स तो अ रियली हैप्पी मैन कभी भी उन लोगों से ईर्ष्या नहीं करता है जो जीवन में कुछ आगे बढ़ते हैं, अच्छा करते हैं, उनसे जेलसी नहीं करता है। ही प्रे गॉड, वह प्रार्थना करता है भगवान की, डे एंड नाइट, दिन में भी और रात में। He spends his days harmlessly. He spends means वह बिताता है, his days means अपने दिनों को, हार्मलेसली मीन्स बिल्कुल हानि रहित। किसके किसके साथ? तो with a well chosen book, एक अच्छी चुनी हुई किताब के साथ, और in the company of good friends, या फिर अच्छे अच्छे मित्रों के कंपनी में संगत में गुजारता है। दस मीन्स इस प्रकार a really happy man is a very good person. इस प्रकार अ रियली हैप्पी मैन एक वास्तविक खुशहाल व्यक्ति इज माने है या होता है, a very good person means बहुत ही अच्छा व्यक्ति। ये Poem बहुत ही सुंदर और इंस्पायरिंग Poem है। आशा करते हैं कि इसके सेंट्रल आइडिया आपको अच्छे से समझ आ चुकी होगी। Thank you so much for watching and subscribing.